मेरे पास बहुत सारे लोग कोशन्स आते हैं जो बिगिनर्स होते हैं तो उनके ये कोशन्स होते हैं कि सर हम मैलेडी नी बना पारे और आप में से काफी सारे लोगों को ये दिक्कत होगी तो उसके लिए आपको मैं एक टिप दूँआ अगर आपने इस कोर्स की पहले की वीडियो नहीं देखी हैं तो आप पहले उने देखें नहीं तो आप इस कोर्स के अंदर कन्फ्यूज हो सकते हैं तो फ्रेंड्स इस वीडियो के अंदर हम बात करते हैं मैलेडी की के मैलेडी क्या होती है अगर हम melody को हिंदी में बोलते हैं तो हम इसे बोलते हैं धुन या फिर rhythm बोलते हैं कई बार English में अगर मैं आपको technical और simple way में बताऊं तो यह जो है group होता है notes का जो continue play होता रहता है जैसे अभी आप display पर देख सकते हैं कि हमारी chords के उपर कुछ notes लगे हो हैं यह जो हमारे melody के notes है आएए अब हम सुनके देख लेता है कि हमारी melody कैसी sound कर रही है और friends अब हम इस melody को सुनते हैं बिना chords के साथ मैंने chords को mute कर दिया है अब सुनते है इस melody को friends जैसे आप एक और melody screen पर देख सकते हैं यह जो है EDM music की melody है और अब हम पहले इसे सुनके देख लेते हैं कि यह melody कैसे sound करती है फिर हम इसे पूरे music के साथ सुनके देखेंगे कि यह melody जो है कैसे power करती है पूरे music को तो friends आपने melody सुन लिए अब हम इसे पूरे music के साथ चला के देखते हैं तो friends आपको समझ में आगा होगा के melody क्या होती है और melody music के अंदर कैसे power add करती है यह भी आपको पता लगया होगा तो friends आई अब हम melody बनाते हैं तो मैं आपको कुछ टिप से दूँआ इस वीडियो के अंदर और आपको बताऊँआ के melody कैसे बनाई जाती है तो मैं E minor scale लोगा melody बनाने के लिए तो पहले मैं अपना E minor scale जो है वो draw कर लेता हूँ तो यह जो हमने अपना E minor scale जो है वो draw कर लिया है अब मैं इनको reference के लिए रख लेता हूँ तो friends अब हमने अपने E minor scale के reference के note ले लिए हैं तो melody मनाने के लिए हमें क्या करने है जो मैं तरीका जो यूज करता हूँ सबसे पहले मैं chords write करता हूँ अपने scale के अंदर फिर उसके उपर melody मनाता हूँ क्योंकि chords से जो हमें idea लग जाता है melody का तो यह पहले हम chord progression कर लेते हैं आपको इस वीडियो में यह भी पता लगए कि chord progression कैसे किया जाता है मैं आपको simple way में समझाऊँ हूँ तो friends इन दो notes को जैसे F sharp और D को मैंने why I'll do it down वो मैं आपको next video के अंदर बताऊंगा कि इन दोनों को मैंने why I'll do it down यह थोड़ा advance chords के अंदर आता है तो वो मैं आपको next video के अंदर बताऊंगा कि advance chords कैसे बनानी है तो friends अब हमने chord progression जो है वो बना लिया है simple basic chord progression हमने बनाय है तो melody बनाने का जो सबसे अच्छा जो तरीका है वो है question answer melody बनाना मतलब एक पार्ट में आपकी जो melody है वो एक question पूसरी है second part में जो है वो answer दे रही है ऐसे करके अगर हम melody बनाते तो काफी अच्छी melody बन के आती है तो friends मैं आपको simply way में समझाओ melody जो है वो जोनर्स के उपर भी depend करती है कि आप कौन सी feel के अंदर गाना बना रहे हैं जैसे अगर आप sad feel के अंदर गाना बना रहे हैं बट आपने happy melody डाल दी तो फिर वो sad ही क्या रहेगा जैसे romantic song है या फिर happy song है या फिर अगर electronic music है dance music है अगर आपने dance music के अंदर sad melody डाल दी तो वो dance music किस रीज कर रहेगा तो friends आपको यह चीज गोर में रखनी है जब आपको melody बनानी है कि आप बना क्या चीज रहे हैं और उसी के हिसाब से आपको melody जो है वो write करनी है अपनी तो जैसे मैं अभी sad melody write करूँआ तो अब मैं आपको बताता हूं मैं जो हूँ help के लिए क्या करूँआ मैं meternum on कर लूँआ तो बहुम write करते हैं अपनी melody अब मैं आपको बना कर लोः स्वार टचने कर लोः तो शॉल ऑटे लोः और अपको झाल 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 तो फ्रेंड्स अब हमने मैलेडी बना लिए यह मैने आपको दिखाने के लिए सिंपल बेसिक मैलेडी ही बनाई है तो पहलेड़ बनाई जाए आदो नाइए देखाने अचल और तो फ्रेंड्स आप जैसे आप यह सुन सकते हैं बेसिक मैलेडी है तो फ्रेंड्स मेरे पास बहुत सारे लोग को श्च्राइं के बनाई आदे हैं तो उनके ये questions होते हैं कि sir हम melody नहीं बना पारे और आप मेंसे काफी सारे लोगों को ये दिक्कत होगी कि आप melody नहीं बना पाते हैं अगर आप beginner से हैं तो उसके लिए आपको क्या करना है तो उसके लिए आपको मैं टिप दूँआ आपको melody की practice करनी है दिन में 15 मिनट एक बार अगर ज्यादा कर सकते हैं तो वह आपके उपर है 15 मिनट तो अटलिस्ट करनी है तो उससे क्या होगा उससे ये होगा कि आपका जो माइंड जो हो धीर में 15 मिनट अगर आपको advanced music production सीखनी है तो details आपको description box में मिल जाएंगी और screen को फ्लेश हो जाएंगी तो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो हमारी वीडियो को like करें, share करें और हमारी चैनल को subscribe करें और friends एक चीज़ में आपको दुबारा बोलूँ हूँ हमा